नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम कक्षा आठ का अध्याय नौ करने जा रहे हैं और इस अध्याय का नाम है जन सुविधाएँ। आप सोच रहे होंगे, जन सुविधाएँ, हमने सुविधाएँ तो सुना था, ये जन सुविधाएँ क्या होता है? बच्चों, ये आप ही से जुड़ा हुआ है। जन का मतलब होता है व्यक्ति या लोग और सुविधा जो व्यक्ति को मिलता है, अर्थात जन सुविधा। इसीलिए हम इसको, क्योंकि लोगों की सुविधा है, इसलिए हम इसको जन सुविधा कहते हैं। और जन सुविधा में क्या-क्या शामिल होता है? जन सुविधा में हम कहते हैं कि पानी है, स्वास्थ्य है, शिक्षा है, परिवहन है, बिजली है। ये जो सब चीज़ें हैं ये जन सुविधाएं हैं। जन सुविधाएं वे होती हैं जो हर व्यक्ति को उपलब्ध हों। लेकिन भारत में या दूसरे देशों में क्या होता है कि ये जन सुविधाएं सब लोगों तक नहीं पहुंच पाती हैं। हम यहाँ पर जो पानी एक बहुत बड़ी जन सुविधा है उसके माध्यम से यहाँ जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे जन सुविधाएं हर व्यक्ति तक पहुँचें और ये जो जन सुविधाएं हैं इनको पहुँचाने का काम सरकार के द्वारा किस तरह किया जाता है, क्या सरकार ही इसको करती है या निजी लोग भी इसमें शामिल होते हैं। और हम अपने अध्याय की शुरुआत जो हमारा तमिलनाडु राज्य है उसकी जो राजधानी है चेन्नई, जिसको पहले मद्रास कहा करते थे, उसके माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार चेन्नई के लोगों को सबको पानी नहीं मिल रहा है। कुछ लोगों के पास तो पानी है लेकिन सब लोगों के पास पानी नहीं है। ज़्यादातर जो लोग हैं उनको पानी उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। आइए जो चेन्नई के अलग-अलग इलाके हैं वहाँ पर पानी की क्या व्यवस्था है, आइए उसको जानें। श्री राम गोपाल जैसे आला सरकारी अफसर चेन्नई के अन्ना नगर में रहते हैं। भरपूर पानी के छिड़काव के कारण हरे भरे बाग बगीचों वाला यह इलाका खास आकर्षक है। यहाँ के नलों में 24 घंटे पानी रहता है। जब पानी की आपूर्ति कम होती है तो श्री राम गोपाल जल नगर निगम में परिचित एक बड़े अफसर से बात करते हैं और फौरन उनके लिए पानी के टैंकर का इंतजाम हो जाता है।
इसी तरह शहर के ज़्यादातर इलाकों की तरह मैलापुर में सुब्रमण्यन के अपार्टमेंट में भी पानी की कमी है। यहाँ नगर पालिका दो दिन में एक बार पानी उपलब्ध कराती है। कुछ लोगों की ज़रूरतें निजी बोरवेल से पूरी हो जाती हैं, लेकिन बोरवेल का पानी खारा है। लोग उसे शौचालय और साफ़ सफाई के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। दूसरे कामों के लिए टैंकरों का पानी खरीदना पड़ता है और सुब्रमण्यन टैंकरों से पानी खरीदने के लिए हर महीने 500-600 रुपये खर्च करते हैं। पीने के पानी को साफ़ करने के लिए लोगों ने घरों में ही जल शोधन उपकरण लगवाए हुए हैं। इसी तरह मणिपाकम के एक मकान में शिवा पहली मंजिल में किराए पर रहता है। उसे चार दिन में एक बार पानी मिलता है। पानी की कमी के कारण वह अपने परिवार को चेन्नई नहीं ला पा रहा है। पीने के लिए शिवा बाजार से पानी की बोतलें खरीदता है। पद्मा घरेलू नौकरानी है। वह सैदापेट में काम करती है और पास ही एक झुग्गी बस्ती में रहती है। उसकी झुग्गी का किराया छः सौ पचास रुपये माहवार है। उसकी झुग्गी में ना तो शौचालय है, ना ही पानी का अन्य स्रोत है। इस तरह की तीस झुग्गियों के लिए कोने में एक ही नल है। इस नल में रोज़ 20 मिनट के लिए एक बोरवेल से पानी आता है। इस दौरान एक परिवार को ज़्यादा से ज़्यादा तीन बाल्टियाँ भरने का मौका मिलता है। इसी पानी को लोग नहाने, धोने और पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। गर्मियों में पानी इतना कम हो जाता है कि कई परिवारों को पानी ही नहीं मिल पाता, उन्हें टैंकरों का घंटों इंतज़ार करना पड़ता है। आइए जो चेन्नई के अलग अलग इलाके हैं वहाँ पर पानी की क्या व्यवस्था है, आइए उसको जानें। जीवन और स्वास्थ्य के लिए पानी आवश्यक है। न केवल यह हमारी दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए आवश्यक है, बल्कि पीने का साफ पानी बहुत सारी पानी से होने वाली बीमारियों को भी रोक सकता है। भारत की स्थिति यह है कि जिन देशों में दस्त, हैजा जैसी बीमारियों के सबसे ज़्यादा मामले सामने आते हैं, उनमें उसका स्थान काफ़ी ऊपर आता है। पानी से संबंधित बीमारियों के कारण हर रोज़ 1600 से ज़्यादा भारतीय मौत के मुंह में चले जाते हैं। उनमें से ज़्यादातर पाँच साल से भी कम उम्र के बच्चे होते हैं। भारतीय संविधान पानी के अधिकार से संबंधित क्या बात कहता है? भारतीय संविधान ये कहता है, उसका जो अनुच्छेद 21 है उसमें ये है कि जो पानी है पीने का वो हर व्यक्ति को उपलब्ध होना चाहिए। वो चाहे व्यक्ति अमीर है चाहे वो गरीब है, पानी की पहुंच सब तक होनी चाहिए। अगर किसी को पानी नहीं मिल रहा तो वो न्यायालय का दरवाज़ा खटखटा सकता है और अपने लिए स्वच्छ व शुद्ध जल की उपलब्धता करवा सकता है। संयुक्त राष्ट्र 2002 में क्या कहता है पानी के अधिकार को लेकर?
जल अधिकार का मतलब है कि प्रत्येक व्यक्ति को व्यक्तिगत और घरेलू इस्तेमाल के लिए पर्याप्त, सुरक्षित, स्वीकार्य, भौतिक रूप से पहुंच के भीतर और सस्ती दर पर पानी मिलना चाहिए। बच्चों, हम जन सुविधाओं की बात कर रहे हैं। हम जन सुविधाओं का अर्थ भी बता चुके हैं, कौन-कौन सी जन सुविधाएं होती हैं उसके बारे में भी बात कर चुके हैं। अब जब ये जन सुविधाएं एक बार बन जाती हैं तो वो लंबे समय तक लोगों का फ़ायदा करती हैं। उदाहरण के लिए अगर किसी इलाके में स्कूल या कॉलेज खुल जाता है तो क्या होता है, आने वाली कई पीढ़ियां वहाँ पर पढ़ती हैं और शिक्षा प्राप्त करती हैं। इसी प्रकार किसी इलाके में अगर बिजली आ जाती है तो देखो कितना फ़ायदा होता है। उस बिजली के आने से जो छात्र हैं, छात्राएं हैं, बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं। और उसी प्रकार उस इलाके के जो किसान हैं वो हैंड पंप सेट लगवा कर के जो पानी की आपूर्ति हो सकती है खेतों में वो करवा सकते हैं। अगर वो डीजल लगाएंगे तो उससे प्रदूषण भी होगा, लेकिन जब पानी बिजली से प्राप्त हो रहा है तो देखो उससे जो प्रदूषण है वो भी कम होगा और इसी प्रकार उनका जो खर्चा है वो भी कम पड़ेगा। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि एक बार जब जन सुविधा स्थापित हो जाती है तो वो कई लोगों को कई सालों तक फ़ायदा पहुंचाती है। आइए अब हम ये देखें कि ये जो जन सुविधा है इसको उपलब्ध कौन करवाएगा, क्योंकि जन सुविधा वास्तव में एक महत्वपूर्ण कदम है और इसकी उपलब्धता किसकी जिम्मेदारी है, यानी इसको उपलब्ध कौन करवाएगा। वैसे देखा जाता है तो सरकार जो होती है किसी भी देश की जन सुविधाओं को लोगों तक पहुंचाती है, लेकिन कई बार क्या होता है कि कई बार जो निजी व्यक्ति होते हैं वो भी जन सुविधाओं को लोगों तक पहुंचाते हैं। लेकिन जब निजी व्यक्तियों के हाथ में जन सुविधाएं दी जाती हैं तो उससे कई बार लोगों को नुकसान होता है, क्योंकि जो निजी व्यक्ति हैं जन सुविधा उपलब्ध कराने के बहाने से लोगों से जो कीमत है बहुत ज़्यादा ले लेते हैं। इसीलिए सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है कि वह लोगों तक ये जन सुविधाएं उपलब्ध करवाए और इसके लिए वो कई बार क्या करती है, लोगों से थोड़ा शुल्क भी लेती है। आइए अब हम देखें कि सरकार को ये जन सुविधाएं उपलब्ध करवाने के लिए पैसा कहाँ से प्राप्त होता है। आप हर साल सुनते होंगे कि सरकार ने संसद में बजट पेश किया है। बजट के जरिए सरकार अपने नफ़े नुकसान का ब्यौरा पेश करती है। इसमें सरकार पिछले साल के खर्चों का खाता पेश करती है और अगले साल के खर्चों की योजना सामने रखती है।
बजट में सरकार को इस बात का भी ऐलान करना पड़ता है कि अगले साल की योजनाओं के लिए पैसे की व्यवस्था कहाँ से की जाएगी। जनता से मिलने वाला कर सरकार की आमदनी का मुख्य जरिया होता है। जनता से कर वसूल करने और उन्हें सार्वजनिक कार्यक्रमों पर खर्च करने का सरकार को पूरा अधिकार होता है। उदाहरण के लिए, पानी की आपूर्ति के लिए सरकार को पानी निकालने, पानी को दूर तक पहुंचाने, पाइपों का जाल बिछाने, पानी को साफ करने और आखिर में गंदे पानी को टिकाने लगाने पर खर्च करना पड़ता है। सरकार इन खर्चों को कुछ हद तक करों के जरिए और कुछ हद तक पानी की कीमत वसूल करके पूरा करती है। पानी की कीमत इस तरह तय की जाती है कि ज़्यादातर लोग रोज़ाना एक निश्चित मात्रा में पानी का खर्च उठा सकें। आइए दोबारा हम चेन्नई में जो पानी की उपलब्धता है उसके ऊपर आते हैं। हमने देखा कि जो चेन्नई है वहाँ पर जो राम गोपाल जैसे आला अफसर हैं उनको तो पानी 24 घंटे उपलब्ध हो रहा है, लेकिन जो शिवा है जो एक किराए के मकान में रहता है और उसी प्रकार जो पद्मा है एक घरेलू नौकरानी है, एक झुग्गी झोपड़ी में रहती है, उसको पानी ना के बराबर ही उपलब्ध होता है और उनको पानी ना होने की वजह से कितना ज़्यादा कष्ट झेलना पड़ रहा है। तो अगर हम देखें कि ये जो स्थिति है, कई लोगों को पानी उपलब्ध है और कई लोगों को पानी उपलब्ध नहीं है, वो एक प्रकार से जो पानी को प्राप्त करने का अधिकार है उससे उन्हें वंचित किया जा रहा है। पानी की उपलब्धता के अलावा कुछ ही लोगों को सुरक्षित पेयजल उपलब्ध है। यह इस पर निर्भर करता है कि कोई व्यक्ति कितना खर्च कर सकता है। इस तरह संपन्न तबके के पास ही ज़्यादा विकल्प होते हैं। वे बोतल बंद पानी और जल शोधक उपकरणों के सहारे साफ पानी का इंतजाम कर सकते हैं। इस मद में खर्च कर सकने के कारण उन्हें साफ पानी मिल जाता है, परंतु गरीब इस सुविधा से वंचित रह जाते हैं। लिहाजा ऐसा लगता है कि जिन लोगों के पास पैसा है उन्हीं के पास पानी का अधिकार है। यह स्थिति पर्याप्त और स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने के लक्ष्य से बहुत दूर है। अब पानी उपलब्ध ना होने की वजह से क्या होता है कि जो कई निजी कंपनियां हैं वो इस क्षेत्र में आ रही हैं, वो आकर के लोगों को पानी उपलब्ध कराती हैं, लेकिन उससे दो नुकसान हो रहे हैं।
आप सोच रहे होंगे कौन से दो नुकसान हो रहे हैं निजी कंपनियों के आने से। पहली बात क्या है कि ये जो निजी कंपनियाँ हैं गाँव से पानी लेकर के आती हैं, यानी गाँव की ज़मीन से जहाँ पर किसानों ने खेती की हुई है, अब वो वहाँ से बोरवेल से पानी लेके आती हैं। पहला नुकसान तो क्या हो रहा है कि जो पानी है किसान को कम मिल रहा है, और दूसरा नुकसान क्या हो रहा है कि वो गाँव से पानी लाकर के शहर में महँगा बेचते हैं। अब महँगा बेचते हैं, अब लोगों को तो साफ पानी चाहिए ना, अगर साफ पानी नहीं मिलेगा उनके लिए चाहे उन्हें जितनी भी कीमत देनी पड़ेगी वो देंगे। और इसलिए जो निजी कंपनियाँ हैं ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाने के चक्कर में इस क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा आ रही हैं। आइए हम कुछ ऐसे उदाहरण देखें जहाँ पर सरकार के द्वारा या किसी शहर के द्वारा ये जन सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जा रही हैं, उनको थोड़ा सा हम पढ़ें। भारतीय संविधान 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को शिक्षा के अधिकार की गारंटी देता है। इस अधिकार का महत्वपूर्ण पहलू यह है कि सभी बच्चों को समान रूप से स्कूली शिक्षा उपलब्ध हो। इसी तरह का एक उदाहरण दिल्ली में मेट्रो रेल से संबंधित है। कम दूरी के लिए बसें ही सार्वजनिक परिवहन का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। ज़्यादातर कामकाजी लोग बसों से ही अपनी मंजिल तक पहुँचते हैं। तेज़ शहरीकरण के कारण बड़े शहरों में भी सार्वजनिक बस प्रणाली ज़रूरत के हिसाब से कम साबित होती जा रही है। इसी कमी को पूरा करने के लिए दिल्ली तथा अन्य महानगरों में सरकार ने मेट्रो रेल परियोजना के रूप में एक महत्वाकांक्षी योजना शुरू की है। दिल्ली में मेट्रो रेल के पहले खंड का निर्माण करने के लिए सरकारी बजट से 11,000 करोड़ रुपए का खर्चा किया गया है। इसी तरह मुंबई की एक रेलवे परिवहन प्रणाली को आइए हम पढ़ें। मुंबई की उपनगरीय रेलवे एक अच्छी सार्वजनिक परिवहन प्रणाली है। यह दुनिया का सबसे घना यातायात मार्ग है। यह रेलवे हर रोज पैंसठ लाख यात्रियों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। 300 किलोमीटर से भी ज़्यादा लंबे नेटवर्क पर चलने वाली इन स्थानीय ट्रेनों के ज़रिए दूर दूर तक रहने वाले लोग भी शहर में काम ढूँढने आते हैं। इस बात पर गौर करें कि शहरों में रहन सहन की भारी लागत के कारण साधारण मेहनतकश लोग शहर में नहीं रह सकते। आइए अब हम दोबारा पानी की जो जन सुविधा है उसकी तरफ लौटें। क्या होता है कि नगर पालिका जब सही ढंग से पानी स्वच्छ या शुद्ध जल नहीं उपलब्ध करा पाती तो कई लोग शिकायत करते हैं कि ये जो सुविधा है, ये निजीकरण कर देना चाहिए, अर्थात निजी व्यक्तियों के हाथ में पानी की आपूर्ति सौंप देनी चाहिए कहते हैं। लेकिन हो सकता है उनकी बात सही भी हो, लेकिन अगर देखा जाए जहां-जहां पर इस प्रकार के उदाहरण सामने आए हैं वहां पर लोगों के द्वारा विरोध किया गया है, लोगों के द्वारा कुछ दलीलें पेश की गई हैं निजीकरण के विरोध में। वो कौन-कौन सी दलीलें हैं, आइए उनके बारे में थोड़ा सा जानें। दुनिया भर में जल आपूर्ति की जिम्मेदारी सरकार पर रही है। निजी जल आपूर्ति व्यवस्था के उदाहरण बहुत कम हैं, अर्थात जो पानी सौंपा जा रहा है वो सरकार के द्वारा दिया जा रहा है, ना कि निजी व्यक्तियों के द्वारा। दुनिया में ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां सार्वभौमिक जल आपूर्ति सब लोगों तक पहुंच चुकी है। यहां पर हम एक पोर्तो एलेग्रे में सार्वजनिक जल आपूर्ति की बात करेंगे। पोर्तो एलेग्रे ब्राजील का एक शहर है। इस शहर में बहुत सारे लोग गरीब हैं, लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि दुनिया के दूसरे ज़्यादातर शहरों के मुकाबले यहाँ शिशु मृत्यु दर बहुत कम है। यहाँ नगर जल विभाग ने सभी लोगों को स्वच्छ पेयजल मुहैया करा दिया है। शिशु मृत्यु दर में गिरावट के पीछे यह सबसे बड़ा कारण है। यहाँ पानी की औसत कीमत रखी गई है और गरीबों से केवल आधी कीमत ली जाती है। विभाग को जो भी फायदा होता है उसका इस्तेमाल जल आपूर्ति में सुधार के लिए किया जाता है। जल विभाग का काम पारदर्शी ढंग से चलता है। और जहां-जहां पानी की आपूर्ति निजी व्यक्तियों के हाथ में सौंपी गई है वहां क्या हुआ है, वहां कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है, वृद्धि हुई है। और ब्राज़ील और दक्षिण अमेरिका का एक देश है बोलीविया, वहां पर क्या हुआ था कि जो पानी की आपूर्ति थी वो निजी कंपनियों को सौंप दी गई और वहां पर इतने बड़े विरोध हुए, इतने कह सकते हैं एक प्रकार से लोगों ने सड़कों पे आकर के सरकार के खिलाफ नारेबाजी शुरू की और अंततः सरकार को अपना फैसला वापस लेना पड़ा। निजीकरण से वापस जो जल आपूर्ति थी नगर निगम को या सरकार के हाथ में सौंपनी पड़ी। भारत में सरकारी जल विभागों की सफलता के कई उदाहरण रहे हैं, लेकिन ये उदाहरण कम हैं और उनकी सफलता कुछ क्षेत्रों में ही सीमित दिखाई देती है। मुंबई का जल आपूर्ति विभाग अपने खर्चों को पूरा करने के लिए जल शुल्क के जरिए पर्याप्त पैसा जुटा लेता है। हाल ही की एक रिपोर्ट से पता चला है कि हैदराबाद में जल विभाग के दायरे में इजाफा हुआ है और उसकी आमदनी बढ़ी है। चेन्नई में जल विभाग ने वर्षा जल संचय करने के लिए कई योजनाएं शुरू की हैं ताकि भूमिगत जल सुधार में सुधार लाया जा सके। वहां पर पानी की ढुलाई और वितरण के लिए निजी कंपनियों की भी सेवाएं ली जा रही हैं।
और जन सुविधाएँ उपलब्ध करवाने के लिए कई गैर सरकारी संगठन भी आगे आए हैं। तो एक प्रकार से हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि ये जो जन सुविधाएँ होती हैं, एक प्रकार से सरकार को अवश्य ही उपलब्ध करवानी चाहिए, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं वो मनुष्य की आधारभूत चीज़ें हैं और उन्हें मिलना व्यक्तियों और उन आधारभूत चीज़ों को लोगों तक पहुंचाना सरकार का काम है। सरकार इस दिशा में सजग भी है और वो काम कर भी रही है, लेकिन देखा जाता है कि ज़्यादातर शहरों में कुछ इलाकों में सुविधाएं उपलब्ध हो जाती हैं, लेकिन कई इलाके ऐसे होते हैं, खास करके जो झुग्गी झोंपड़ी होती है या कुछ और इलाके होते हैं जहां पर ये सुविधाएं उपलब्ध नहीं हो पाती। और इसी तरह जो ग्रामीण इलाके हैं वहां पर भी कोशिश सरकार के द्वारा की जाती है, लेकिन कई बार सरकार इस कार्य में विफल रहती है और इसीलिए सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा और प्रयास करने चाहिए कि ये जो आधारभूत चीज़ें हैं, ये जो आधार आधारात्मक या आधारभूत जन सुविधाएं हैं, हर व्यक्ति तक, हर शहर में और हर गांव में ज़रूर उपलब्ध करवाई जानी चाहिए। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय जन सुविधाएं समाप्त होता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा, लेकिन आपने कितना जाना, कितना पढ़ा, कितना समझा, आइए हम उसको थोड़े से प्रश्न उत्तर के माध्यम से जानने का प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न, चेन्नई भारत के किस राज्य की राजधानी है? विकल्प केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, तेलंगाना। बिल्कुल सही, चेन्नई तमिलनाडु की राजधानी है। प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पानी के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा माना गया है? विकल्प हैं अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 17। बिल्कुल सही, अनुच्छेद 21 के अंतर्गत पानी के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा माना गया है। प्रश्न, निम्न में से क्या जन सुविधा है? विकल्प हैं स्वास्थ्य, स्वच्छता, परिवहन, ये सभी। बिल्कुल सही, ये सभी जन सुविधा हैं, इसलिए स्वास्थ्य, स्वच्छता, परिवहन, क्योंकि ये सारी जन सुविधाएं हैं, इसलिए हम यहाँ पर विकल्प चार को सही मानेंगे, ये सभी। प्रश्न, पोर्तो एलेग्रे किस देश का एक शहर है? विकल्प हैं बोलिविया, पुर्तगाल, ब्राज़ील, चीन। बिल्कुल सही, पोर्तो एलेग्रे ब्राज़ील का एक शहर है। प्रश्न, सुलभ इंटरनेशनल का संबंध निम्न में से किससे है?
शौचालय निर्माण, परिवहन, बिजली आपूर्ति, जल आपूर्ति। बिल्कुल सही, सुलभ इंटरनेशनल का संबंध शौचालय निर्माण से है। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न, पानी के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा माना गया है, इसका क्या अर्थ है? उत्तर, इसका अर्थ है कि अमीर गरीब हर व्यक्ति का यह अधिकार है कि उसे सस्ती कीमत पर दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी मिले, अर्थात पानी की पहुंच सार्वभौमिक होनी चाहिए। प्रश्न, जन सुविधाएं क्या होती हैं, उदाहरण दें। उत्तर, वे सब सुविधाएं जिनका हर व्यक्ति के लिए इंतजाम किया जाना चाहिए, जैसे स्वास्थ्य, स्वच्छता, परिवहन, विद्यालय, बिजली इत्यादि। प्रश्न, सुलभ इंटरनेशनल क्या है? उत्तर, सुलभ इंटरनेशनल एक गैर सरकारी संगठन है। यह पिछले तीन दशक से निम्न जाति और निम्न आय वर्ग के लोगों के लिए स्वच्छता के अभाव से निपटने के लिए शौचालयों का निर्माण कर रहा है। अब हम एक निबंधात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न, पोर्तो एलेग्रे में सार्वजनिक जल आपूर्ति के बारे में बताएं। पोर्तो एलेग्रे ब्राज़ील का एक शहर है। इस शहर में बहुत सारे लोग गरीब हैं, लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि दुनिया के दूसरे ज़्यादातर शहरों के मुकाबले यहाँ शिशु मृत्यु दर बहुत कम है। यहाँ नगर जल विभाग ने सभी लोगों को स्वच्छ पेयजल मुहैया करा दिया है। शिशु मृत्यु दर में गिरावट के पीछे यह सबसे बड़ा कारण है। यहाँ पानी की औसत कीमत रखी गई है और गरीबों से केवल आधी कीमत ली जाती है। विभाग को जो भी फ़ायदा होता है उसका इस्तेमाल जल आपूर्ति में सुधार के लिए किया जाता है। जल विभाग का काम पारदर्शी ढंग से चलता है। विभाग को कौन सी योजना हाथ में लेनी चाहिए, इस बारे में लोग मिलकर तय करते हैं। जनसभाओं में जनता प्रबंधकों का पक्ष सुनती है और जल विभाग की प्राथमिकताएं तय करने में वोट के जरिए फैसला करती है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त होता है। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।